हाई गाईस जैसे कि आप सबको पता है जब इंडिया का बजट आया था अभी कुछ समय पहले की बात है तब भी ये बात बोली गई थी कि माक्सिम्म ऐसे सेक्टर्स होंगे जिनको प्रेविटाइज किया जाएगा उसमें से एक सेक्टर का नाम आया था जो था हमारा रेलवे तो रेलवे सेक्टर को अभी प्रेविटाइज किया जाएगा की नहीं किया जाएगा इन फ्यूचर प्रेविटाइज होता है की नहीं होता है यह तो एक बहुत बड़ा सवाल है लेकिन इसी के साथ में प्यूज गौयल जी के दौरा एक और बात कह दी गई है वो यह है कि अभी आने वाले समय में, इंडिया के अंदर टोटल 18 railway zone है, जिसमें से 16 railway zone ऐसे होंगे, जिनको अपने हाँ पे number of vacancies को कम करना पड़ेगा, टोटल number of vacancies जो कम करने की बात हो रही है, वो 13,450 बताई जा रही है, जिसमें से सबसे पहला जो ऐसा सेक्टर है, या फिर ऐसा जोन है, जहां पे इसको एपलाई किया जाएगा, वो होगा, नौर्थ वेस्ट जोन, जहां पे करीबन 600 पोस्ट होंगी, जिसको कम कर दिया जाएगा, तो एक तो वैसे भी रेल्वे के पेपर आप जानते ही है, कि कितना ज़्यादा समय लगता है, उसके बाद में रेल्वे के इतने सारे आपने देखा होगा, फेजिस होते हैं पेपर के लिए, फिर जाके कहीं रिजल्ट आता है, अब एक तो यही प्रॉब्लम थी, अब यहा